Hello my dear friends, स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Free Maths Class में। फ्रेंड्स, हमने पिछले लेक्चर में क्लास सेवन का fourth chapter that is angles and pairs of angles, इस चैप्टर का interior angles of a polygon ये कंसेप्ट अच्छे से स्टडी किया था। उसमें हमने क्या सीखा था, अगर हमें number of sides that is N दिया जाए तो आप उस पॉलीगॉन का sum of interior angles count कर सकते हो। एंड उसका फॉर्मूला क्या था, sum of interior angles is equal to 180 degree in bracket n minus two. यहाँ पर आपको n की वैल्यू पुट करनी है। N means number of sides, okay, n means number of sides होती है, वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है एंड आपको उस पॉलीगॉन का सम ऑफ इंटीरियर एंगल मिल जाएगा। अगर आपको फोर साइड वाले स्क्वायर का sum of interior angle find out करना है तो आप क्या करेंगे, n की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे, that is 180 degree multiply by 4 minus 2। ये 4 माइनस 2 सॉल्व कर लेंगे, 4 माइनस 2 मीन्स 2, 180 degree multiply by 2 means कितने होते हैं, 360 डिग्री। आप कैलकुलेट करके भी देख सकते हो। Here friends 2 multiply by 0 में 0, 2 मल्टीप्लाई बाय this 8 means 16 होते हैं। सो 16 का unit digit 6 here, here 1 carry, then 2 1 जा 2 plus this carry 1 means 3। So 180 degree multiply by 2 means 360 degree. So friends यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं, the sum of interior angle with four side is equal to 360 degree. तो फ्रेंड्स ये कंसेप्ट हमने पिछले लेक्चर में सीखा था। अगर आपने पिछला लेक्चर नहीं देखा है तो उसे भी जल्दी से देख लीजिए, उसके लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है। फ्रेंड्स आज के इस लेक्चर में हम एक न्यू टॉपिक स्टडी करने वाले हैं, the exterior angle of a triangle and its property. Friends हमने पीछे भी एक प्रॉपर्टी स्टडी की थी वर्टिकली अपोजिट एंगल्स की, okay, vertically opposite angles and its property. अब आज के लेक्चर में हम the exterior angle of a triangle and इसकी प्रॉपर्टी भी स्टडी करेंगे। तो फ्रेंड्स एक्सटीरियर एंगल मीन्स क्या होता है ये आप अच्छे से देख लो। यहाँ पर, यहाँ पर एक Triangle दिया है, triangle A B C, okay, ये देख सकते हो अच्छे से आप, ये Triangle है, triangle A B C. If the side BC of triangle ABC is extended as shown in the figure, an angle, angle ACD is formed which lies outside the triangle. अब यहाँ पर आप देख सकते हो एंगल ABC को ये BC side है, ये BC side को अगर आप एक्सटेंड कर देते हो, ओके, एक्सटेंड कर दिया हमने यहाँ तक, यहाँ पर एक पॉइंट लिया, पॉइंट D।
एंड उसके बाद जो एंगल फॉर्म होता है एंगल ए सी डी, इस एंगल को हम क्या बोलेंगे, Exterior angle of a Triangle. यहाँ पर आगे दिया है, ये क्या है, Triangle के बाहर है। ओके, बाहर वाला एंगल है। एंड इंटीरियर एंगल्स कौन से हैं इस Triangle के, angle A, angle B and angle C. And exterior angles कौन से हैं, ये एंगल ए सी डी है। Okay, angle A C D is an exterior angle of triangle A B C. Next क्या दिया है यहाँ पर, angle A C D and angle A C B are angles in a linear pair. यहाँ पर आप देख सकते हो angle A C D and कौन सा एंगल बोला है, angle A C B, here A C B, ये दोनों एंगल्स क्या है, angles in a linear pair. Angles in a linear pair means क्या होता है, जो एंगल्स एक दूसरे के साथ स्ट्रेट लाइन फॉर्म करते हैं या फिर 180 डिग्रीज का एंगल फॉर्म करते हैं। ओके, 180 डिग्रीज और स्ट्रेट लाइन। अब स्ट्रेट लाइन कहाँ पर फॉर्म की है इन दोनों ने, एंगल ए सी डी, इसकी सी डी ये साइड आप देख सकते हो, and angle A C B इसकी बी सी ये साइड आप देख सकते हो। Okay, B C and C D इन दोनों ने एक दूसरे के साथ स्ट्रेट लाइन फॉर्म की है। So these two angles are angles in a linear pair and इन दोनों की मेजर्स का एडिशन हमेशा क्या होगा, 180 degrees. Angle A C D plus angle A C B is equal to 180 degrees होंगे। ओके, हमने angles in a linear pair इस टॉपिक के बारे में भी Discuss किया था। ओके, नाउ फ्रेंड्स नेक्स्टली क्या दिया है, angle P A B and angle Q B C are also exterior angles of triangle A B C. यहाँ पर आप देख सकते हो ये P A B angle and Q B C, ये दोनों भी एंगल्स क्या है, Exterior angle of triangle A B C, that is triangle A B C के ये दोनों भी एक्सटीरियर एंगल्स हैं। यहाँ पर किस साइड को एक्सटेंड किया है, ए सी इस साइड को यहाँ पर एक्सटेंड किया है, यहाँ पर पॉइंट लिया है पी। सो यहाँ पर कौन सा एंगल फॉर्म हो गया है, एंगल पी ए बी और एंगल बी ए पी। ये जो एंगल है ये भी क्या है, इस Triangle का एक्सटीरियर एंगल है। देन यहाँ पर ए बी इस साइड को एक्सटेंड कर दिया गया, यहाँ पर एरो आप देख सकते हो, यहाँ पर एक्सटेंड किया है एंड यहाँ पर पॉइंट लिया है पॉइंट क्यू। सो फ्रेंड्स यहाँ पर एक न्यू एंगल फॉर्म हो गया, एंगल क्यू बी सी और एंगल सी बी क्यू, दोनों भी तरीके से आप इसे बोल सकते हो। तो ये जो एंगल है एंगल क्यू बी सी, ये इस Triangle का एक्सटीरियर एंगल है। फर्स्ट एंगल हमने कौन सा स्टडी किया था, एंगल ए सी डी, ये भी इस Triangle का एक्सटीरियर एंगल है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको एक्सटीरियर एंगल की डेफिनेशन समझ में आई होगी।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्टली नोट दिया है, इसको भी हम रीड कर लेते हैं। On extending one side of a triangle the angle obtained which forms a linear pair with the adjacent interior angle of a triangle is called an exterior angle of that triangle. Exterior angle किसको बोलते हैं फ्रेंड्स? ये जो साइड है साइड बी सी, इसको आपने आगे एक्सटेंड कर दिया इस साइड में। ओके, यहाँ पर एक पॉइंट लिया पॉइंट डी, यहाँ पर न्यू एंगल फॉर्म हो गया angle A C D. Okay, and angle A C D and angle A C B, इन दोनों ने एक दूसरे के साथ लीनियर पेयर फॉर्म कर दिया। तो इस एंगल को आप क्या बोलोगे? Exterior angle of a triangle. Exterior angle of triangle हमेशा 180 डिग्रीज का एंगल फॉर्म करता है या फिर लीनियर पेयर फॉर्म करता है। अब यहाँ पर भी आप देख सकते हो, ये है angle P A B. Okay, and इसके साथ कौन सा लीनियर पेयर है? एंगल बी ए सी। ये angle B A C and angle B A P, इन दोनों ने एक दूसरे के साथ लीनियर पेयर फॉर्म किया है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो एंगल बी ए पी, इसकी कौन सी साइड है? पी ए साइड और A P side, and angle B A C, इसकी कौन सी? ए सी साइड। इन दोनों ने एक दूसरे के साथ स्ट्रेट लाइन फॉर्म किए हैं। So they are also angles in a linear pair. Okay, and last angle कौन सा है? एंगल क्यू बी सी, है ना। अब Q B C and friends second angle consider करते हैं हम angle C A B. Okay, यहाँ पर आप देख सकते हो क्यू बी ये एक साइड है एंड ए बी एक साइड है। ओके, सी बी ए और सी बी क्यू। ओके, ये दोनों जो एंगल्स हैं इन दोनों ने भी एक दूसरे के साथ लीनियर पेयर फॉर्म की है। ओके, यहाँ पर आप सी से देख सकते हो, सी से स्टार्ट करो हमेशा, C B Q and C B A. यहाँ पर ये जो A B and B Q, ये जो साइड से दोनों, इन दोनों ने एक दूसरे के साथ स्ट्रेट लाइन फॉर्म किए हैं। So they are also angles in a linear pair. So यहाँ पर सी बी क्यू और एंगल क्यू बी सी, ये हो गया exterior angle of triangle A B C. तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। अब हम एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी भी स्टडी करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं property of exterior angle of a triangle. Friends अभी अभी हमने एक्सटीरियर एंगल के बारे में Discuss किया था, अब हम इसकी प्रॉपर्टी भी स्टडी करने वाले हैं। प्रॉपर्टी भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, आपको एग्जाम्स में पूछी जा सकती है। तो फ्रेंड्स प्रॉपर्टी को आप अच्छे से स्टडी कीजिए। यार प्रॉपर्टी क्या है? The property of an exterior angle of a triangle. अब हमें exterior angle of a triangle इसकी प्रॉपर्टी स्टडी करनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक फिगर दी है, यहाँ पर आप देख सकते हो एक Triangle कंसिडर किया गया, Triangle P Q R, and इस Triangle की क्यू आर साइड को एक्सटेंड किया गया। आप यहाँ पर देख सकते हो क्यू आर साइड को एक्सटेंड किया राइट हैंड साइड में, एंड यहाँ पर एक पॉइंट लिया, पॉइंट एस। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक एक्सटीरियर एंगल फॉर्म हो गया, angle P R S, angle P R S and angle P R Q, इन दोनों ने एक दूसरे के साथ लीनियर पेयर फॉर्म कर दी। लीनियर पेयर मीन्स वो दो एंगल्स होते हैं जिनके एडिशन 180 डिग्रीज होता है। दैट इज फ्रेंड्स, यहाँ पर angle P R S and angle P R Q, इन दोनों का ऐड करने के बाद हमें क्या मिलेगा, 180 डिग्रीज। ओके, अब फ्रेंड्स यहाँ पर इस फिगर की इंफॉर्मेशन दी है, इसे भी हम रीड करते हैं। यहाँ पर कुछ एम्प्टी बॉक्सेस है, इसे भी हमें फिलअप करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर फर्स्टली क्या दिया है, in the figure along side angle P R S is the exterior angle of triangle P Q R. मैंने आपको अभी अभी बताया था पी क्यू आर इस Triangle की क्यू आर इस साइड को हमने एक्सटेंड कर दिया राइट हैंड साइड में, एंड यहाँ पर एक पॉइंट लिया, point S. So here new angle create हो गया एंगल पी आर एस। ये एंगल इस Triangle के आउटसाइड है, दैट इज बाहर है। So friends this is exterior angle of a triangle, and इस एंगल ने क्यू आर इस साइड के साथ लीनियर पेयर भी फॉर्म की है। पी आर क्यू इस एंगल का जो क्यू आर साइड है इसके साथ इस एंगल ने एक स्ट्रेट लाइन फॉर्म की है। So friends these are angles in a linear pair and this angle that is angle P R S is exterior angle of triangle P Q R. Then next यहाँ पर क्या दिया है, the interior angle adjacent to it is angle P R Q. Angle P R Q जो एंगल है वो इस एंगल का एडजेसेंट एंगल है। एडजेसेंट एंगल में क्या होता है, जो इसके साइड में है। ओके, देन नेक्स्टली क्या दिया है, the other two interior angles angle P and angle Q are further away from angle P R S. यहाँ पर angle P and angle Q ये जो दोनों एंगल्स हैं वो एंगल पी आर एस के बहुत दूर है। So they are called the remote interior angles of angle P R S. So friends इन दोनों एंगल्स को हम क्या बोलेंगे, remote interior angles of angle P R S. Angle P R S के रिमोट इंटीरियर एंगल्स कौन से हैं, angle P and angle Q, and adjacent angle कौन सा है, एंगल आर है। ओके, तो नेक्स्ट यहाँ पर क्या दिया है, measure angle P plus measure angle Q plus measure angle P R Q is equal to how many degrees. तो फ्रेंड्स मेजर एंगल पी यहाँ पर आप देख सकते हो angle P, then angle Q and angle P R Q. P R Q means सिर्फ आर। इन तीनों का अगर हम एडिशन करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, 180 डिग्रीज मिलेगा। ओके, आपको फॉर्मूला पता है, Sum of interior angles of a polygon. इसका फॉर्मूला क्या है? 180 degrees in bracket n minus 2. So friends, 180 degrees as it is write करेंगे। N means क्या होता है? Number of sides. अब यहाँ पर साइड्स कितने हैं? PQ ये फर्स्ट साइड, QR ये सेकंड साइड एंड PR ये थर्ड साइड इस Triangle की। ओके, सो थ्री साइड्स हो गए टोटल। सो n की जगह 3 रख देंगे, minus 2। So friends, 180 degrees in bracket 3 minus 2 means 1 and 180 degrees multiply by 1 means 180 degrees. So friends, sum of three angles of a triangle, यही इसका रीजन। ये क्या है? Measure angle P plus measure angle Q plus measure angle PRQ, इन सबको अगर आप ऐड कर देते हो तो आपको क्या मिलेगा? 180 degrees and they are sum of three angles of a triangle. इस Triangle के जो तीनों एंगल्स हैं इनका ये सम है 180 डिग्रीज। तो नेक्स्ट लाइन में क्या दिया है? Measure angle PRS plus measure angle PRQ is equal to how many degrees? Friends, PRS कौन सा एंगल है? ये Exterior Angle है। Okay, PRS and then measure angle PRQ, PRQ, इनका एडिशन क्या होगा? तो फ्रेंड्स, ये दोनों एंगल्स क्या है? Angles in a linear pair. ये angles in a linear pair क्यों है? बिकॉज ये एडजेसेंट एंगल भी है। Okay, PRS and PRQ, ये दोनों भी एंगल्स एडजेसेंट एंगल है एंड इनके जो साइड्स है that is PRS की RS side and PRQ की QR साइड, इन दोनों साइड्स ने एक दूसरे के साथ एक स्ट्रेट लाइन फॉर्म की है। सो, ये क्या होंगे? Angles in a linear pair and angles in a linear pair की एडिशन हमेशा क्या होती है? 180 डिग्रीज। मैंने आपको यहाँ पर ही बताया था angle PRS plus angle PRQ क्या होगा? 180 डिग्रीज। सो यहाँ पर फिलअप करेंगे 180 degrees. These are angles in a linear pair. यहाँ पर रीजन भी राइट किया है। नेक्स्ट क्या है? Therefore measure angle P plus measure angle Q plus measure angle PRQ is equal to measure angle PRS plus measure angle PRQ। अब ये कहाँ से राइट किया? यहाँ पर क्या है? Measure angle P plus measure angle Q plus measure angle PRQ, इनका एडिशन क्या है? 180 degrees and then measure angle PRS plus measure angle PRQ, इनका एडिशन भी क्या है? 180 डिग्रीज। सो ये क्या हो जाएंगे? इक्वल, बिकॉज इनका जो राइट हैंड साइड है वो सेम है। So left hand side is also same. ये जो लेफ्ट हैंड साइड है Measure angle P plus measure angle Q plus measure angle P R Q, इसको एक साइड पर राइट कर दिया एंड दूसरे साइड पर राइट किया measure angle P R S plus measure angle P R Q. Okay, अब यहाँ पर क्या किया, measure angle P R Q, measure angle P R Q, इन दोनों को सेम साइन है सो इनको सब्ट्रैक्ट कर दिया। ओके, देन नेक्स्ट स्टेप में क्या राइट किया, सिर्फ measure angle P plus measure angle Q is equal to measure angle P R S. यहाँ पर रीजन भी राइट किया है, subtracting measure angle P R Q from both sides. Okay, so friends measure angle P plus measure angle Q, ये measure angle P and measure angle Q, इन दोनों का एडिशन क्या होगा, measure angle P R S, ये पी आर एस। अगर आप इन दोनों एंगल्स को ऐड कर देते हो, मेजर एंगल पी को एंड मेजर एंगल क्यू को, तो आपको कौन सा एंगल मिल जाएगा, measure angle P R S, that is exterior angle की वैल्यू मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर नोट भी दिया है, the measure of an exterior angle of a triangle is equal to the sum of the measures of its remote interior angles. Remote interior angles के बारे में भी मैंने आपको बताया था। ये जो P and Q, ये जो दो एंगल्स है P and Q, ये measure angle P R S से दूर है। इसका एडजेसेंट एंगल कौन सा है, R है। ओके, पी आर एस इसका एडजेसेंट एंगल है R, and P and Q ये जो दोनों एंगल्स हैं वो इस एक्सटीरियर एंगल के दूर हैं। सो इन दोनों को हम क्या बोलेंगे, रिमोट इंटीरियर एंगल्स। तो फ्रेंड्स अगर आप इन दोनों रिमोट इंटीरियर एंगल्स को ऐड कर देते हो, इनके मेजर्स को अगर आप ऐड कर देते हो तो आपको क्या मिलेगा, measure angle P R S का वैल्यू। कंसिडर करते हैं एंगल पी की वैल्यू हमें दी जाए 50 डिग्रीज एंड एंगल क्यू की वैल्यू हमें दी जाए 40 डिग्रीज, तो एंगल पी आर एस की वैल्यू क्या मिलेगी हमें, angle P plus angle Q कर देना है सिर्फ। Angle P means 50 and angle Q means 40, 50 plus 40 means 90 degrees. So angle P R S की वैल्यू हमें मिल जाएगी 90 डिग्रीज। बहुत ही सिंपल प्रॉपर्टी है फ्रेंड्स, सिर्फ आपको क्या करना है, ये फिगर ड्रॉ करनी है, सिर्फ एक साइड को एक्सटेंड कर देना है, यहाँ पर एक्सटीरियर एंगल दिखाना है, देन फिगर को एक्सप्लेन करना है। बहुत ही सिंपल है, ये फिगर है, इसमें Triangle पी क्यू आर हमने कंसिडर कर लिया। ओके, इस साइड को एक्सटेंड कर दिया आर एच इस साइड में, that is right hand side में, देन इसका एक्सटीरियर एंगल क्रिएट हो गया एंगल पी आर एस। इसके बाद क्या है, ये जो इंटीरियर एंगल है एंगल पी आर क्यू, ये क्या हो जाएगा, इसका एडजेसेंट एंगल, बिकॉज ये इसके साइड में है। देन ये जो दोनों एंगल्स है angle P and angle Q, ये इस एक्सटीरियर एंगल के दूर है, so they are remote interior angles of angle P R S. Okay, इन दोनों को हम क्या बोलेंगे, remote interior angles of angle P R S. Then इसके बाद क्या किया, measure angle P plus measure angle Q plus measure angle R, okay, that is angle P R Q. इन तीनों को ऐड करने के बाद क्या मिलेगा, 180 डिग्रीज। ओके, देन इसके बाद क्या किया, ये एक्सटीरियर एंगल एंड ये इंटीरियर एंगल, इन दोनों ने एक दूसरे के साथ लीनियर पेयर फॉर्म किए हैं। सो इन्हें ऐड करने के बाद 180 डिग्रीज मिल जाएगा। यहाँ पर दोनों की आर एच एस सेम है, सो एल एच एस भी सेम हो जाएगी, इनको सेम कर दिया, यहाँ पर इक्वल टू का साइन एंड ये कैंसिल हो जाएगा। नेक्स्टली क्या मिल जाएगा, measure angle P plus measure angle Q is equal to measure angle P R S. यहाँ पर क्या किया, subtracting measure angle P R Q from both sides. Okay, P R Q same same थे, इनको सेम साइन था, सो इनको कट कर दिया। सो फ्रेंड्स हमें क्या मिला, जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो उसके रिमोट इंटीरियर एंगल्स का सम होता है। तो यहाँ पर हमने नोट भी राइट कर दिया, the measure of an exterior angle of a triangle is equal to the sum of measures of its remote interior angles. तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। Thank you so much for watching my video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे ज़रूर लाइक कर देना एंड कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा। So friends see you on next lecture. Next lecture में हम प्रैक्टिस सेट नंबर 21 सॉल्व करेंगे। Thank you so much and have a nice day.